बच्चो आप सभी का श्वागत करते हैं आज हम वीडियो लेके आचोगे बच्चो का अक्षे नौव इसे विज्ञान का बच्चो अध्याए नमबर तीन है परमान और अडू बाले विश्वाप्टेन बच्चो हम बात कर रहे हैं याँपर से रहेगा इसको हम डेटेल बच्चो चर्चा करेंगे सभी द्रब्य परमानों से निर्मित होते हैं बच्चो जो सभी द्रब्य होते हैं क्या होते हैं वही बच्चो क्या होते हैं आभिभाज सूक्षतम कण होते हैं बच्चो क्या होते हैं परमान आभिभाज सूक्षतम कण ह शिद्ध करता है चले अगले पॉइंट भी बचो हम चर्चा कर लेते हैं तो अगला पॉइंट किया कहता बचो तो अगला पॉइंट बचो और भी सरल हैं बोला जा रहा है यहां पर द्धान से सुनिएगा कि दिये गए तत्व सभी परमानु के दिये ये बम राइशानिक गुर्धर्म शमान होते हैं यानि जो तत्तु दिये जाते बच्चों सभी के परमाणों के द्रब्यमान और राइशानिक गुर्धर्म बच्चों क्या होते हैं शमान होते हैं भिन भिन तत्तों के परमाणों के द्रब्यमान और राइशानिक गुर्धर्म बच्चो क्या होते हैं भिन भिन होते हैं जैसे मालीजे हमने समान तत्तो लिया तो समान तत्तो के राइशानिक गुर्धर्म और उनकी राइशानिक प्रक्रिया बच्चो क्या होती शमान होती लेकिन जैसे हमने क्या क्या बच्चो तत्तो को हमने बदल दिया अलग अलग तत्तो ले लेंगे बच्चो तो अलग अलग तत्तो के जो परमानुद्र बिमान होंगे वो भी अलग होंगे और रायसानिक जो गुर्धर्म होंगे बच्चो भी क्या होंगे अलग अलग पाए जाएंगे अगला पाइंट नोट करेंगे बच्चो भिन भिन ततो परमाण परस पर छोटी छोटी पूर्ण संख्या के अनुपात में संयोग करके योगी बच्चो पढ़ाई में डाउट आते हैं तो सॉल्व नहीं हो पारे तो घबराओ मत इसका स्वाल में आपको डाउट हो इसकी फोटो कुछ रोप करो पांस सेकंड के अंदर उसका बीडियो स्वाल मिल जाएगा वो भी बिलकुल फ्रेम है यानि अब आप पूचे अनलिम्टे जेए नीट के बच्चो के लिए ओनलाइन क्लासे जिसका है सबन कर देश के सभी राज्यों से बच्चे लेकर आए रैंक वन तो आज ही डाउट नटाइप को इस्टाल करो अपने सभी डाउट को भगाओ और टाप रैंक लेकर आओ प्रमाण करते बच्चो क्या कहलाता है यह अंस इस्थिर अनुपात का बच्चो नियम को शिद्ध करता किसको शिद्ध करेगा प्यारे बच्चो इस्थिर अनुपात के नियम को बच्चो यह शिद्ध करता है चले छटा पाइट नोट करिए का किसी भी योगिक में प्रकार से बच्चो निश्चित होती हैं यहाँ पर आक्सिजन का केबल और केबल एक अणू का है इस्तवाल करते हैं इस प्रकार बच्चो हमारा जो जल का फार्मूला होता है बच्चो किस प्रकार से होता है ह्ट्चो का बच्चो क्या होता है निर्मान हो जाता है तो चले इस बात को आप थोड़ा से और रेप समझेंगे बच्चो चले थोड़ा से जानते बच्चो के परमान क्या होता है किस प्रकार से इसका निर्मान होता बच्चो तो आधुनिक परमान सिध्धान के अनुशार प बचो क्या होता है परमान किसी भी तत्व का वह सुक्षतम भाग होता है यानि सबसे छोटा कड़ होता है जो किसी भी राशाने के अवक्रिया में बिना भाग लिये हुए या बिना अपने राशाने के भैते गुर्धर्मों को बिना बदले हुए उस अवक्रिया में क्या करता बच्चो परियुक्त होता है परमाण तत्यके सुक्ष्टम भाग होते हैं जिने किसी भी सक्तिसाली सुक्ष्म दर्शी के सायता से बच्चो हम आसानी से देख नहीं सकते हैं अगर आपके पास सक्तिसाली सुक्ष्म दर्शी नहीं है बच्चो तो हम सामाने आखों से हम क्या कर सकते हैं परमाण को नहीं देख सकते हैं सबसे सोक्षम हाइडरोजन परमाण की परमाण उतरज्जा बच्चो कितनी होती है तो 0.3 सेबर इंटू 10 की घाते माइनस 10 मेटर होती बच्चो इसको आप लोग याद कर लिजेगा बहुत इंपोर्टन रहेगा बच्चो या एक नैनो मेटर बरावर 10 घाते 10 माइनस मेटर होता बच्चो इक है आयू पी एसी के आधार पर बच्चो कुछ चीज़े यहाँ पर जान लिजेगा कि कौन कौन से से तत्व हैं बच्चो तिन तत्व के बारे में आप नोट कर सकते हैं जिनके परमाण द्रब्यमान कहलाते हैं तो इसको नोट कर सकते हैं बैरे बच्चो जैसे माल लिजे हमारे पास एलमूनियम का चिन अल होता है आरगन का है, आरवेरियम का BA, कैल्सियम का CA, क्लोरिन का CL, कोबाल्ट का CO और लीड का बिटरजी हम PB नोट करते हैं इसी तरीके से बहुत शारे ऐसे तत्यों जिनके यहाँ पर आपको तत्यों और चिन्न बच्चों आपको देखने को मिल जाएंगे किसी भी तत्यों के एक परमानों का द्रब्यमान उसका बच्चों क्या कहलाता है परमानों द्रब्यमान कहलाएगा बच्चों क्या कहलाएगा परमानों द्रब्यमान कहलाता है इसको कैसे डिनोट करते हैं बच्चों तो हम इसको आसानी से 1961 में बर्स में बच्चो क्या किया गया था IOPAC ने परमाणों दरब्मान के इकाई को बच्चो यू को हम क्या कहते हैं परमाणों के दरब्मान का मापक माना गया क्या माना गया बच्चो जो हमारा इसमाल यू होता है उसे हम परमाणों दरब्मान के इकाई या फिर यू को बच्चो हम क्या मानते हैं परमानों के द्रब्मान का मापक माना गया था तो चलिए हम अगले पॉइंट पर बच्चो अगले वाइडियो में आपको मिलेंगे